दोस्तों, हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं खाली खेत और खाली खेत में भी आपको यहाँ पर वाइटनेस दिखाई दे रही होगी। ये वाइट वाइट पॉट्स दिखाई दे रहे हैं। तो ये है सुपर खाद एसएसपी सिंगल सुपर फॉस्फेट और इसमें सल्फ़र भी अवेलेबल होता है और ये खेतान कंपनी का है। मैं कोई मार्केटिंग नहीं कर रहा हूँ, मैं केवल आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें क्या परसेंटेज शो हो रहा है और किस, कैसे देखकर लाना चाहिए। तो यहाँ पर लिखा हुआ है ये सिंगल सुपर फॉस्फेट, ये पाउडर फॉर्म में है और पाउडर ही सबसे बेस्ट होता है क्योंकि ये पूरा रोम रोम में चला जाता है। जैसे आप देख पा रहे होंगे ये पूरी मिट्टी के रोम रोम में चला गया है। और ये अवेलेबिलिटी बता रहा है यहाँ पर 16 परसेंट फॉस्फोरस और ये सल्फ़र बता रहा है सॉरी फॉस्फोरस का जो परसेंट बता रहा है ये यहाँ पर दिखा रहा है 14.5 परसेंट और सल्फ़र बता रहा है 11 परसेंट और नेट वेट इसका जो है ये 50 किलो है। तो एक बीघा मतलब एकड़ का तीन बैग और बीघा के दो बैग इसे डालना चाहिए तो वो एक बहुत अच्छा होता है संतुलित हो जाता है। और इसके अलावा इसको ब्रॉडकास्ट करने का तरीका आप देख पा रहे होंगे, ये भाई यहाँ पर ब्रॉडकास्ट कर रहे हैं। तो ये इस तरह से पाउडर फॉर्म में आता है तो ये पूरा ब्रॉडकास्ट हो रहा है और इस तरह से ये डल रहा है यहाँ पर। और इसे डालने का सबसे अच्छा तरीका ये तरीका सबसे अच्छा है। और डालना कब चाहिए, कैसे डालना चाहिए, वो भी समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये एक कल्टीवेटर हो चुका है। तो या तो इस कल्टीवेटर के समय में डालना चाहिए या फिर इस कल्टीवेटर के पहले ही डाल देना चाहिए। जैसे पास वाला खेत आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर ये सोयाबीन कटा हुआ है। तो ये जो यहाँ पर जगह जगह ढेरी पड़ी हुई है, इनको साफ करना है। साफ करने के बाद ये जो एक्सट्रैक्ट बचा हुआ है, इस एक्सट्रैक्ट के ऊपर भी आप डायरेक्ट ब्रॉडकास्ट कर सकते हैं और हो सके तो ऐसी स्थिति में डिकम्पोजर का एक स्प्रे कर देना चाहिए। डिकम्पोजर का स्प्रे करते हैं तो ये जो रॉ मटेरियल ज़मीन में पड़ा हुआ है या जो वेस्ट है, ये पूरा का पूरा डाइल्यूट हो जाएगा बहुत जल्दी बोने के टाइम पे, क्योंकि जैसे ही पानी मिलेगा तो डिकम्पोजर इसको पूरा डिकम्पोज कर देगा और ये फर्टिलाइज़र के रूप में जनरेट हो जाएगा, कार्बन की अवेलेबिलिटी करेगा, ज़मीन के मित्र कीटों की संख्या भी बढ़ाएगा, तो उसमें बहुत हेल्पफुल होता है। फिर बात करें यहाँ पर जैसे तो डालने के बाद में जस्ट एक कल्टीवेटर हो सके तो डबल कल्टीवेटर और पानी चला दे डायरेक्ट। तो पानी जब चलाएँगे आप तो ये पूरा ज़मीन में जाएगा जैसे ही, तो जो बहुत ज़्यादा ढेपे निकलते हैं, बड़े-बड़े ढेले निकल जाते हैं, उन ढेलों को बनने नहीं देगा, ये पूरा ज़मीन को एकदम सॉफ्ट बना देता है। तो ये एक इसकी बहुत ही अच्छी खासियत है। और पूरी ज़मीन के हर पॉट्स में ये पहुँच जाता है तो ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। अभी जैसे मैंने आपको बताया कि 16 परसेंट तो उसमें फास्फोरस है, पर जो सॉल्यूबल फॉर्म है वो 14.5 परसेंट है, साढ़े चौदह परसेंट है तो वो सॉल्यूबल फॉर्म में आ, काम करेगा। और दो बैग जब डलते हैं तो चौदह दुनू अट्ठाईस और एक उनतीस परसेंट फास्फोरस मिलता है, जिसमें से अवेलेबिलिटी फॉर्म ही आपको दिखाया मैंने। तो ये बहुत अच्छा काम करता है और ज़मीन को मैंने जैसे बताया कि पूरा सॉफ्ट कर देता है तो ये एक बहुत अच्छा तरीका है। और इसी के साथ में आप सल्फ़र ऐड कर लीजिए और एक्स्ट्रा, और इसी को इस इसी के साथ में सल्फ़र भी डाल दीजिए, जो कि पाउडर फॉर्म में सॉल्युबिलिटी वाला आता है 80 percent ninety percent W D G form में आता है तो वो सल्फ़र भी ले लेना चाहिए। इसके बाद पलेवा करना चाहिए। तो जब पलेवा आप करेंगे तो ये पूरे रोम रोम में चला जाएगा, पूरे सॉफ्टनेस ला देगा जंगल को और बहुत अच्छे से काम करेगा। ये हो गया कैसे कितना डालना चाहिए, बीघे पे एकड़ पे मैंने दोनों बता दिया है। डालने का तरीका आपको बताया है कि कैसे डालना है, तो ये ब्रॉडकास्ट हो रहा है, ये तरीका सबसे अच्छा तरीका है। और इसके बाद में जब बोने की तैयारी करते हैं तो उस समय में आपको कुछ भी नहीं करना है, डायरेक्ट बो देना है, पर एक और काम करना है, वर्मी कंपोस्ट या फिर बारीक अच्छा गोबर का खाद 50 से 100 किलो प्रति बीघा एकड़ का 150 किलो के आसपास तक ले लेना चाहिए। और उसके अंदर Trichoderma, Pseudomonas, Beauveria bassiana, sorry Beauveria bassiana नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, इस टाइम में ज़रूरत नहीं है। फिर से रिपीट करता हूँ एक बार, ट्राइकोडर्मा, सुडोमोनास, माइकोराइजा और राइजोबियम कल्चर। इन अगर आप चने की फसल लगा रहे हैं तो डालर चने में या जो भी चना लगाते हैं आप, उसमें उसको अच्छे से मिक्स कर लेना है और गुड़ डाल देना है आधा किलो, और थोड़ा सा लिक्विड कंप्लीट बनाकर उसको अच्छे से ब्रॉडकास्ट कर दीजिए और अच्छे से मिक्स करके उसको छा छाया की जगह में डालकर कुछ भी टाट वगैरह या कुछ भी बोरा उसके ऊपर डालकर उसे दो से तीन रोज के लिए रेस्ट दे दीजिए। उससे क्या होगा कि जितने भी बैक्टीरिया है वो एक्टिव होकर उस खाद के रोम रोम में चला जाएगा। और उसको जब आप पलेवा करके छोड़ देते हैं तो पलेवा करने के जिस दिन भी बत्तर आ जाती है या आप खेत में चलने लायक बन जाता है, उस समय में उसको ब्रॉडकास्ट कर दीजिए। तो वो जब ज़मीन में चला जाएगा तो वो किसी भी तरह की विल्ट को नहीं आने देगा, कॉलर रॉट को जनरेट नहीं होने देगा और चना सूखने नहीं देगा। ये उसकी एक बहुत ही बढ़िया खासियत है ट्राइकोडर्मा सुडोमोनास की। और माइकोराइजा क्यों डालना है? माइकोराइजा इसलिए डालना है कि जैसे ही आप माइकोराइजा डालते हैं, सीड जनरेट होता है, जर्मिनेट होता है। जर्मिनेट होने के जस्ट बाद में उस, उसकी रूट जनरेट होती है। जैसे ही जर्मिनेट होगा उसकी रूट जनरेट होगी, तो रूट बहुत शानदार जनरेट होगी। और ये केवल इतना ही कर लेना चाहिए। और बेस्ट करना हो तो आपके पास डिकम्पोजर अगर रेडी हो तो जो खाद आपने बनाया है, जो वर्मी कंपोस्ट या गोबर खाद आप ले रहे हैं बारीक वाला, उसमें आप डिकम्पोजर को भी ऐड कर लीजिए। और डिकम्पोजर जब ऐड कर लेते हैं तो वो बहुत फास्ट डिकम्पोज करता है। जैसे कि यहाँ पर ये काफ़ी सारा कचरा होता है ज़मीन में, इसे भी वो काफ़ी अच्छे से डिकम्पोज कर देता है। तो ये आ, कर लेना चाहिए। इसके वाकई में बहुत ही शानदार रिजल्ट मिलते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर एसएसपी डल रहा है तो ये एसएसपी को भी अगर डाइल्यूट अच्छे से करना है तो फिर तीन बैक्टीरिया और आते हैं, जिसमें कंसोर्टिया भी आजकल आता है, जिसके अंदर एनपीके के संपूर्ण बैक्टीरिया होते हैं, वो भी ले सकते हैं, अलग से बैक्टीरिया आते हैं वो भी ले सकते हैं, और इनको प्री में ही कर लेना चाहिए। जैसे कि आप जब गोबर खाद के अंदर डाइल्यूट करके बनाते हैं उस समय में, अब आप लोगों को लग रहा होगा कि ये खर्च तो काफ़ी बड़ा जा रहा है, पर बैक्टीरिया के खर्च वाकई में बहुत ही कम है और उसको डलने से आप एक बीघे का या एकड़ का एक क्विंटल से लेकर दो क्विंटल प्लस में ले सकते हैं उत्पादन। तो आप एक छोटा सा खर्च करने के बाद में बड़ा उत्पादन ले सकेंगे। आपके यहाँ पर विल्ट या फिर कॉलर रॉड की प्रॉब्लम नहीं आएगी और कई सारे अच्छे बड़े बेनिफिट मिलेंगे, जिससे कि आपकी ज़मीन की उर्वरा क्षमता भी बढ़ती है और ज़मीन भी सुधरती है। और ये जो बैक्टीरिया होते हैं नमी वाली जगह में स्टोर हो जाते हैं, वहीं के वहीं डाइल्यूट होते रहते हैं और ये लंबे समय तक काम करते हैं। ज़मीन एकदम ऐसी सॉफ्ट हो जाएगी, भुरभुरी हो जाएगी, आपको ज़मीन में जब चलेंगे तो भी बहुत मज़ा आएगा, इतना शानदार ये बना देता है। तो कोशिश करना चाहिए कि मैंने जो आपको बताया है खेत की प्री इमरजेंसी तैयारी करने में, ये कर लें अगर, तो वाकई में बहुत ही शानदार रिस्पॉन्स मिलता है। और अगर आपको लग रहा है कि अभी भी फास्फोरस की कमी लग रही हो तो 20 से 25 दिनों में बारह बत्तीस सोलह या फिर डीएपी ले सकते हैं और उसे भी आप डाल सकते हैं। तो वो मैं आगे वाले सेशन में लेकर आ रहा हूँ बहुत ही शानदार फर्टिगेशन का शेड्यूल कैसे करना चाहिए, और शेड्यूल में लाऊँगा अभी फ़िलहाल में 25 रोज़ तक का, जिससे कि रेगुलर हम बने रहेंगे और आगे भी आपको उससे रिलेटेड जानकारी मिलती रहेगी। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, हमारे वीडियो कैसे लगते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप लोगों के कमेंट्स नहीं आ रहे हैं, लाइक भी बहुत कम हो रहा है, तो कोशिश करें एक बार कमेंट्स और लाइक ज़रूर करें और चैनल वीडियो को शेयर ज़रूर करें, ताकि हम हमें भी लगे कि हमें कोई देख रहा है, सुन रहा है, तो हम आगे बढ़ें। क्योंकि आप लोगों को लगता होगा कि यूट्यूब से बहुत ज़्यादा बड़ी अर्निंग होती है, तो यूट्यूब से अर्निंग ना के बराबर होती है, होती ही नहीं है, ना के बराबर ही होती है। तो दोस्तों आप लोगों का केवल इतना सपोर्ट इसलिए चाहिए कि हम लोग आपसे बने रहें। धन्यवाद।